Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. आज के वीडियो में बात करेंगे गाइस, इंपॉर्टेंट एक न्यूज़ अपडेट है मार्केट की, etf के बारे में ही थोड़ा डिटेल में उसके बारे में बात करेंगे। Litecoin ऑलरेडी काफ़ी पंप हो चुका है, हमने बात करी थी वो टाइम पे करीब 80-90 डॉलर के बीच में चल रहा था, वहाँ से काफ़ी अच्छा पंप ऑलरेडी हो चुका है। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर आप Litecoin में ट्रेड कर रहे हो तो पास्ट हिस्ट्री के बेस पे एक बहुत क्रिटिकल चीज़ है जहाँ से कभी भी डंप हो सकता है, उसके बारे में बात करेंगे। GRT कॉइन बहुत इंपॉर्टेंट जगह पे है, वहाँ से कभी भी अगर रीटेस्ट करेगा पंप कर सकता है, उसके बारे में बात करेंगे। और बात करेंगे Bitcoin और मार्केट में यहाँ पे क्या चल रहा है। सबसे पहले न्यूज़ अपडेट्स पे आते हैं, उसके बाद हम लोग चार्ट्स के बारे में डिस्कस करते हैं। तो कल हुई बड़ी चीज़ BlackRock। BlackRock ने फिर से यहाँ पे जो etf था उसको फाइल किया है, पर इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो थी वो था कि BlackRock ने यहाँ पे नाम डाला है कॉइनबेस का एज अ सर्वेलेंस पार्टनर। यहाँ पे अभी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एसईसी कॉइनबेस के पीछे पड़ा हुआ है और जो अब etf फाइल कर रहा है वो पार्टनर बना रहा है। यहाँ पे BlackRock जैसा इंस्टीट्यूशन यहाँ पे अगर पार्टनर अपना इस चीज़ के लिए कॉइनबेस को बना रहा है तो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। आप देखना कि एसईसी यहाँ पे क्या बोलता है। एसईसी कॉइनबेस के पीछे पड़ा है और etf जो आ रहे हैं वो लोग कॉइनबेस को साथ लेके आ रहे हैं। तो देखेंगे किस तरीके से ये चीज़ हमें देखने को मिलती है। इसका इंपैक्ट भी मार्केट में देखने को मिला हमें। Bitcoin फिर से इकतीस हज़ार की रेंज के नियर अबाउट यहाँ पे आया, उसके बाद से थोड़ा सा भी जो डाउन की तरफ आ गया, अराउंड थर्टी थाउजेंड और इकतीस हज़ार के बीच में जो है फिलहाल अभी यहाँ पे, आ, Bitcoin जो है फिलहाल के लिए चल रहा है। एक और चीज़ यहाँ पे, आ, ब्रोकरेज एक फर्म है वेस्टिन, उनका मानना है और, अ, छह सौ पचास, अ, छह सौ पचास बिलियन डॉलर के करीब इनके पास एसेट्स है। इनका मानना है कि काफ़ी हाई चांस है यहाँ पे कि etf जो है वो अप्रूव हो जाए। इनके हाई चांस है और हमें पक्का भरोसा है यहाँ पे इस चीज़ के बारे में कि etf जो है वो अप्रूव तो होना ही होना है, आज नहीं तो कल। भले ही एसईसी फिर से ला सकता है इस चीज़ के बारे में कि नहीं यार डॉक्यूमेंट नहीं है, ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है, पर एंड ऑफ द डे ये हमें अप्रूव होता हुआ दिखाई देगा। अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बात करते हैं, वो है यहाँ पे माइनर्स का डेटा। तो माइनर्स जो अभी डेटा है जिस अकॉर्डिंग यहाँ पे, आ, उसके अकॉर्डिंग आज तक का सबसे हाईएस्ट डेटा जो है वो माइनर्स ने एक्सचेंजेस में यहाँ पे भेजा। तो मैं आपको थोड़ा सा नीचे आके जो चार्ट है वो दिखा देता हूँ। ओके, तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे ह्यूज नंबर ऑफ, uh, माइनर्स ने एक्सचेंजेस ने भेजे और सबसे बड़ी चीज़ है कि जब बीटीसी ने अपना ऑल टाइम हाई बनाया था अट्ठावन हज़ार, वो टाइम पे माइनर्स ने जो Bitcoin एक्सचेंजेस में भेजे थे अभी ये उससे भी ज़्यादा भेजे। अगर आप ये चार्ट भी देखेंगे जो ग्लास नोड का है यहाँ पे, तो ये जो अभी रिसेंटली आए हैं एक्सचेंजेस के ऊपर Bitcoin वो बहुत ज़्यादा आए हैं। तो माइनर्स को भी शायद कहीं ना कहीं ये लगा कि नहीं यार जो तीस हज़ार का लेवल है बहुत इंपॉर्टेंट है, वो लेवल के नियर अबाउट अगर Bitcoin आया है तो हम लोग एक्सचेंजेस पे लेके चले जाते हैं, एटलीस्ट देखेंगे इसके साथ क्या करना होगा। तो करीब 128 मिलियन डॉलर के यहाँ पे जो आए हैं। अब इसमें एक चीज़ और है कि ऐसा नहीं है कि इतना आ, बहुत बड़ा नंबर है 128 मिलियन, लेकिन एक दिन में इतने ज़्यादा Bitcoin आना कहीं ना कहीं थोड़ा सा माइनर्स का भी माइंडसेट यहाँ पे दिखा रहा है कि उनको भी लग रहा है कि एक बार थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉफिट बुक शायद अपना कर लें तो भाई अच्छा रहेगा। और अगर कुछ ऐसा होता है और इस तरीके का डेटा बाहर आता है कि माइनर्स ने सेल आउट कर दी है अपने, तो उसका एक इम्पैक्ट अभी आने वाले टाइम में हमें Bitcoin पे और मार्केट में देखने को मिल सकता है। Bitcoin के बारे में बात करें तो अभी चल रहा है इकतीस हज़ार पे, और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बात बताया है, ज़्यादा चार्ट के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे। चाहे Bitcoin इकतीस हज़ार पे पहुंच जाए या Bitcoin उनतीस हज़ार पे पहुंच जाए, जब तक इस एरिया के बीच में हैं हम तब तक हमारे लिए इकतीस हज़ार भी वही है, उनतीस हज़ार भी वही है। पर हाँ, अगर आप स्कैल्प कर रहे हो तो आपके लिए बहुत अच्छा यहाँ पर प्रॉफिट देखने को मिला होगा। नीचे ऊपर बत्तीस हज़ार के ऊपर अगर Bitcoin जाता है तो बात है, अगर नहीं जाता है तो हम लोगों ने पास में बात करी है कि क्या मोमेंट हमें Bitcoin के प्राइस में देखने को यहाँ पे मिल सकता है। अभी आ जाते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ पे, जो है पहला यहाँ पे grt. तो grt ने गाइज यहाँ पे जो अपना डेली चार्ट में बता रहा हूँ मैं आपको 200 EMA है उसको ब्रेक करा है। अब यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी ये है कि मैंने सोचा था ट्रेड लेना पर ली नहीं मैंने, और अभी लग रहा है बहुत अच्छा है। तो वेट मैं ये कर रहा हूँ खाली कि अगर ये एक बार अपनी इस एरिया को दोबारा टेस्ट करता है जो कि करीब दो परसेंट डाउन पे है, और अगर यहाँ से इसने बाउंस बैक ले लिया तो grt के प्राइस में एक आपको अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। और रैली की अगर मैं बात करूं तो जो करंट प्राइस चल रहा है या जो उसका 200 EMA आता है वहां से वो करीब करीब 30-40% का प्रॉफिट हमें देके जा सकता है। मैं खैर ये वाला हाई नहीं देख रहा हूँ क्योंकि स्पाइक था ये, इसको मैं इग्नोर कर रहा हूँ। ये वाला लेवल मैं यहाँ पे एटलीस्ट देख रहा हूँ जो काफ़ी अच्छा है यहाँ पे देता है। अब देखना ये होगा क्या ये जो 200 EM है इसको एक बार टेस्ट करता है या सीधा यहाँ पे नीचे की तरफ आ जाता है। पर अगर ये टेस्ट करके लेता है तो एक अच्छी पॉसिबिलिटी यहाँ पे बन रही है। पर उसके साथ में एक इंपॉर्टेंट चीज़ होगी जो होगी Bitcoin का चार्ट क्या चलता है। अब आ जाते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ हमारी आज की, जो था यहाँ पे LTC यानी कि Litcoin. तो काफी लोगों के क्वेश्चन है Litcoin के बारे में, एक बात करते हैं। तो प्राइस ऑलरेडी काफी पंप कर रहा है, एक सौ साठ, एक सौ आठ डॉलर इनफैक्ट बोलते हैं। अब आपको मैंने एक पास हिस्ट्री में लेके चलता हूँ। देखिए ये है Litcoin का जब फर्स्ट हाल्विंग हुआ था, ये है अगस्त में हुआ था 2015 में, डेट एग्जैक्ट नहीं है ये, अगस्त में आप मान लीजिए। तो आप ये देखिए कि जब भी इसका हाल्विंग हुआ था उससे पहले एक बार स्पाइक आया था और मैं वीकली चार्ट में हूं यहाँ पे, और उसके बाद ये गिरा, और अगर आप देखोगे कितना गिरा तो करीब बहत्तर परसेंट यहाँ पे गिरा। तो मतलब ये चार्ट ये बता रहा है कि हाल्विंग से पहले एक बार स्पाइक जो है Litcoin के प्राइस में जरूर हमें देखने को मिलता है, एलटीसी में हमें देखने को मिलता है। इसके बाद ये नीचे आया और उसके बाद ये एक अपना हाई जो है यहाँ पे बनाता है। अगर मैं पीछे के चार्ट में भी आऊं तो भी आप इसी चीज को यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है जी।
इसके बाद अगला जो इसका हाविंग हुआ वो कब हुआ? 2019 में हुआ, अगस्त में। वो टाइम पे भी सेम कहानी हुई कि उससे पहले इसने एक अपना हाई बनाया और नीचे आया करीब 82 परसेंट। अब इंपॉर्टेंट चीज़ जो है हमारी वो ये है यहाँ पे कि अगर आप देखेंगे तो हाविंग हमारी अब यहाँ पे आने वाली है, यहाँ पे करीब, और ऑलरेडी Litcoin यहाँ पे आ चुका है। तो अब यहाँ से मैं ये देख रहा हूँ कि अगर Litcoin में हमें पंप देखने को भी मिलता है, डेढ़ सौ डॉलर तक भी अगर Litcoin यहाँ से जाता है, तो अगर ये गिरा, अगर मैं पास्ट रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग देखता हूँ, हाविंग जब हो जाता, हाविंग होने के बाद, हाविंग से पहले जो ऑल टाइम हाई बनता है उसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा गिरता है। तो करीब अगर उस हिसाब से मैं अगर देखूं तो यहाँ बहत्तर परसेंट भी अगर ये गिरता है यहाँ से, तो एक अच्छा खासा जो ड्रॉप होगा वो यहाँ पे। कहने का मतलब सिर्फ इतना है, Litcoin में अभी भी यहाँ पे चांसेस हैं कि एक और आपको प्राइस मूवमेंट देखने को मिल सकता है। अगर आप देखो तो मैंने जो काउंट किया है करीब पाँच वीक पहले, पाँच छः वीक पहले ऑल टाइम हाई आता है और अभी उससे ज़्यादा टाइम यहाँ पे बना हुआ है। पर सबसे इंपॉर्टेंट है Litcoin में एग्जिट बहुत सही टाइम पे आपको लेना है। अब आप समझिए, जिन्होंने इस जगह पे Litcoin में एग्जिट नहीं लिया, जिन्होंने यहाँ पे Litcoin में एग्जिट नहीं लिया, तो उसके बाद Litcoin इतना ज़्यादा यहाँ पे डाउन हो गया। पास्ट हिस्ट्री अगर आप देखो तो हाविंग के बाद हमेशा Litcoin गिरा है और उस गिरने के बाद उसने ज़बरदस्त रैली यहाँ पे दिखाई है। तो इस हिसाब से अगर आप देखो तो Litcoin अभी जब हाविंग होगी उस हिसाब से अगर मैं देखूं तो फिर एक बार हमें तगड़ा वाला नीचे गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। तो अगर आप ट्रेड कर रहे हो, देखो अगर तो स्पॉट में Litcoin को रखा है तो मेरा मानना ये है कि अगर ये आपको थोड़ा और पंप देता है 130 140 डॉलर तक जाता है तो अपना प्रॉफिट वहां पे निकाल लो। और अगर ट्रेड ले रहे हो तो यार लिवरेज का वहां पे ध्यान रखो, क्योंकि अगर वहां से पास्ट हिस्ट्री रिपीट हुई तो ये तगड़ा वाला नीचे वो टाइम पे गिरेगा। और अगर आप हो यहाँ पे फ्यूचर ट्रेड में तो पक्का तय है लिक्विडेट आप यहाँ पे हो जाओगे अगर लिवरेज का ध्यान नहीं रखा है तो। तो ये ध्यान रखो कि जब भी इसमें अभी नहीं पर थोड़े टाइम बाद अगर आपको प्रॉफिट नजर आ रहा है वहां पे अपना प्रॉफिट बुक कर लो। क्या Litcoin में अब एंट्री ले? नहीं यार, अभी मुझे लगता है थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा। हमने पहले बात करी थी, हाविंग होने वाला है Litcoin का, अगर एंट्री लेना चाहें ले सकते हैं। अगर आपने वो टाइम पे एंट्री ली होगी तो बहुत बढ़िया, अगर नहीं ली है तो मेरे हिसाब से अभी तो यहाँ पे मत लो। देखो मैंने बोला यहाँ पे कि डेढ़ सौ डॉलर तक जा सकता है, पर गारंटी नहीं है, ऑलरेडी जो है पंप यहाँ पे हो चुका है, तो अब मत करो। पर अगर लिया हुआ है तो आप थोड़ा वेट यहाँ पे कर सकते हो। तो ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मुझे डिस्कस करनी थी। एक था माइनर का डेटा जो आया है यहाँ पे, और एक था Litcoin का ये चार्ट, क्योंकि Litcoin का बहुत ज़्यादा मैं देख रहा हूँ कहीं पे कोई इसको दो सौ डॉलर पे पहुँचा रहा है, कोई ढाई सौ डॉलर पे पहुँचा रहा है, पर अगर आप देखो तो इतना पंप लेता नहीं है सडनली। यहाँ पे अगर आप पुरानी जो है कैंडल यहाँ पे देखोगे तो।
और एग्जिट इसका बहुत ज़बरदस्त ज़रूरी होगा आप लोगों के लिए, सही टाइम पे लेना, नहीं तो ज़बरदस्त वाला उल्टा फ़ायदा का नुकसान यहाँ पे हो सकता है। तो एग्जिट अपना ज़रूर ध्यान रखना कहाँ पे आपको लेना है, क्योंकि मुझे नहीं पता आप लोगों ने किस प्राइस पे Litecoin को लिया, वो उस बेस पे आप अपना एग्जिट यहाँ पे तय कर सकते हो। तो ये तो थे गाइस इंपॉर्टेंट अपडेट। एक बार मार्केट का हालात भी देख लेते हैं क्या बोलता है क्रिप्टो एनालिसिस। तो मार्केट कैप 1.22 ट्रिलियन है, लगभग वही है जहां पे कल थी। वॉल्यूम 25% जरूर बढ़ा है। Fear and greed index greed में है 64 में। इनफ्लो की बात करें तो एक डेटा जरूर आया है 1006 बीटीसी का, जो आया था बाइबिट के ऊपर। पिछले एक घंटे के सेंटीमेंट्स की बात करें तो वो यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं न्यूट्रल। और अगर बात करें हीट मैप की तो बीटीसी 1.19% और इथीरियम 0.19% अब यहाँ पे दिखाई दे रहा है। बाकी altcoins भी हल्के फुल्के ग्रीन में ही यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, कुछ बहुत ज़्यादा पंप किसी में फिलहाल यहाँ पे दिख नहीं रहा है। तो ये थे गाइस अपडेट्स जो अभी तक चल रहे हैं मार्केट के अंदर। एक और चीज़ याद रखिएगा कि जो Bitcoin का मूवमेंट यहाँ पे चल रहा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये एरिया Bitcoin ने यहाँ पे ब्रेक कर दिया, मेरे अकॉर्डिंग जिसके चांस थोड़े कम थे, पर अगर ये एरिया यहाँ पे ब्रेक कर दिए, क्योंकि कोई भी 100% मार्केट को प्रेडिक्ट नहीं कर सकता, अगर ये कर दिया तो एक स्काई रॉकेट ऊपर की तरफ बन सकता है। अगर इसके ऊपर हमारे कैंडल क्लोज होते हैं तो चांसेस जिसके कम है, अदरवाइज चांसेस हमने पहले बात ही करी थी कि यहाँ से एक करेक्शन हमें आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है, जो कि करीब 25,000 तक भी हो सकता है। तो ये था गाइस अपडेट्स। आई होप चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी और स्पेशली Litecoin के बारे में जो डाउट थे आपके वो यहाँ पे क्लियर हुए होंगे। तो ये था गाइस वीडियो पसंद आया आपको, इसको लाइक और शेयर जरूर किएगा। चैनल में अगर आप नए हैं फर्स्ट टाइम वीडियो देखने, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और उसके अलावा दिन भर के जो भी अपडेट्स हैं उनके लिए अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन नहीं किया, जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you friends.